दोस्तों, आज हमारे सामने एक प्यारा सा टॉपिक है, वृक्षों की ऊंचाई नापना। आप कहेंगे कि वृक्षों की ऊंचाई नापना ये कौन बड़ी बात है, वृक्ष पर चढ़ जाएंगे और फीता को लटका देंगे और माप लेंगे कि कितना फीट है, कितना मीटर है, या फिर अगर जरीब को ही लटका देंगे तो कितना कड़ी है ये पता चल जाएगा, है कि नहीं? ये आप सोच रहे होंगे। तो देखिए, हर पेड़ पर चढ़ना उतना आसान नहीं है और आप तो एक अमीन हैं। अगर अमीन पेड़ पर चढ़ करके अगर वृक्ष का ऊंचाई मापने लगे तो फिर लोग हंसेंगे, है कि नहीं? और आप एक बंदर नहीं है कि पूरा एकदम ऊपरी चोटी तक पहुंच जाइएगा। अगर आप चढ़ने का प्रयास भी करेंगे तो यहाँ तक आते आते फंस जाएंगे, है कि नहीं? ऊपरी चोटी तक तो नहीं पहुंच पाएंगे और आपको पूरा एकदम यहाँ से लेकर यहाँ तक का लंबाई मापना है। ये कैसे मापा जाएगा भाई, है कि नहीं? तो जो तरीका मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं, अगर आप उस तरीका को फॉलो करेंगे तो आप इस पेड़ पर बिना चढ़े हुए इसका ऊंचाई माप सकते हैं। एकदम सिंपल सी तरीका है, प्रोसेस है। अगर उस प्रोसेस को आप फॉलो कीजिएगा तो फिर इसका ऊंचाई माप लेंगे, ठीक है, एकदम नीचे में ही रह करके प्रोफेशनल तरीका से। अब यहाँ पर जरूरी नहीं है कि पेड़ ही रहेगा उसी का ऊंचाई केवल माप लेंगे। अगर बहुत बड़ा बिल्डिंग रहेगा, बिल्डिंग का भी ऊंचाई आप ज्ञात कर सकते हैं, या फिर अगर कोई खूंटा रहेगा, खंभा रहेगा, या फिर और जो कुछ भी हो जो ऊंचा हो, अगर उसका ऊंचाई ज्ञात करना है तो भी कर सकते हैं। तो केवल मैं आपको एक एग्जाम्पल दूंगा जिसके माध्यम से आप समझ जाएंगे और हर चीज का ऊंचाई ज्ञात कर लेंगे नीचे में ही रहकर, चढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। साइंस बहुत आगे बढ़ चुका है, mathematics बहुत आगे चला गया है। चलिए अब कैसे होगा इसको समझिए। मान के चलिए कि दिन है, क्या है? दिन है। अगर दिन है तो सूर्य उगता हुआ दिखेगा, है कि नहीं? और दिन में कभी-कभी बादल भी रहता है, उसके विषय में भी चर्चा करेंगे। लेकिन मान के चलिए कि सूर्य है, उगा हुआ है, है कि नहीं? सूर्यदेव महाराज यहाँ पर हैं। अब इसका जो किरण है इस तरह से फैलेगी। अब अगर सूर्य इस तरफ है तो स्वाभाविक है कि इस ऑब्जेक्ट का, इस वृक्ष का छाया जो है इधर बनेगा, है कि नहीं? जैसे तो आप जानते होंगे सूर्य इधर है तो वृक्ष का छाया इधर बनेगा। अब अगर छाया बन रहा है तो छाया का एक मैक्सिमम पॉइंट होगा बनने का। अगर यहां पर सूर्य उगा हुआ है तो जब छाया किसी भी वृक्ष का या किसी भी ऑब्जेक्ट का, चाहे आप ही का बनता है, तो लास्ट वाला पॉइंट रहता है कि नहीं रहता है? छाया का अंतिम अंतिम बिंदु है कि नहीं? तो मान के चलिए कि इस वृक्ष का, इस पॉइंट का जो एकदम लास्ट वाला छाया है वो यहां पर है, देखिए ये है। अब क्या करना है, यहां पर छाया जो है यहां से यहां तक दिख रहा है, मतलब ये पूरा क्या है, शैडो है इसमें। चलिए यहां पर थोड़ा सा रंग देते हैं, क्या है यहां पर, छाया है, पूरा छाया बना हुआ है, क्लियर। अब इस वृक्ष का ऊंचाई ज्ञात करना है, देखिए कैसे होगा, एकदम सिंपल सी तरीका है। यहां पर सबसे पहले मान लेंगे कि इस वृक्ष का जो ऊंचाई है वो क्या है, एक्स है। क्या है? एक्स है। ये हो गया पाद बिंदु, इसको क्या बोलते हैं? पाद बिंदु, पॉइंट, जो आधार में एकदम पेड़ के बीचों बीच होगा। क्लियर? अब करेंगे क्या, जैसे ही सूर्य का छाया यहां तक मैक्सिमम बन रही है, तुरंत हम यहां से यहां तक का distance माप लेंगे। यहां से यहां तक तो distance हम माप सकते हैं, है कि नहीं? मान लीजिए कि ये पॉइंट है ए, ये वाला है बी और ये वाला है सी, तो बीसी का distance हम पता कर सकते हैं, क्योंकि भाई ये जमीन है, जमीन पर हम चेन को दौड़ा करके या फीता को दौड़ा करके माप लेंगे बीसी का लंबाई, है कि नहीं? सपोज कीजिए कि बीसी का लंबाई आ गया 30 फीट, कितना आया? 30 फीट आया, मतलब छाया का जो लंबाई है वो 30 फीट है मैक्सिमम। अब इसी समय तुरंत आपको क्या करना है, जब ये लंबाई आप माप लेंगे तो तुरंत आपको एक डंडा लेना है। क्या लेना है? डंडा लेना है। 3 4 5 फीट, जितना फीट का आप लेना चाहें ले सकते हैं। अब उस डंडा को क्या करना है, इसी जमीन पर रखना है। मान के चलिए ये जमीन जो है आगे तक गई है, है कि नहीं? अब इधर ही आप रखिएगा चाहे फिर जहां भी रखना आपको, यहां पर एक डंडा एकदम तुरंत आपको रखना है ऐसे करके। अब एकदम सीधा रखना है, ठीक है, एकदम परपेंडिकुलरली 90 डिग्री का एंगल बनाते हुए। अब देखना है कि इसका छाया किधर बन रही है। सपोज कीजिए कि इसका जो छाया है इतना दूर तक जा रही है, क्लियर, यहां तक जा रही है, इस पॉइंट तक। अब पॉइंट का हम नाम भी दे देते हैं, मान लीजिए कि सी तक है ना, तो इसको डी मान लेते हैं, इसको ई और इसको एफ मान लेते हैं, क्लियर। तो ई एफ क्या है? छाया है, छाया का लंबाई है, इस डंडा के द्वारा बना, बनाया गया है कि नहीं, सूर्य के द्वारा। चलिए अब ये क्या है? छाया है पूरा। अब यहां पर देखिए डंडा का लंबाई हमें पता है, सपोज कीजिए कि डंडा का लंबाई जो है वो है 5 फीट, कितना है? 5 फीट, और इस छाया का लंबाई है 6 फीट, क्योंकि ये चीज तो माप सकते हैं। डंडा भाई हमने खड़ा किया है तो डंडा का लंबाई हम माप लेंगे। अब डंडा के द्वारा कितना छाया बना है उसको माप लेंगे तो 6 फीट आया है। बस इतना जो काम है वो आपको जल्दीबाजी में करना है। जैसे ही ये वाला आप distance मापिएगा तुरंत आपको ये वाला काम करना है, देर नहीं होना चाहिए। अगर आप देर करेंगे तो आप जानते हैं कि पृथ्वी घूमती है, पृथ्वी घूमने की वजह से जो है छाया में परिवर्तन होता है, है कि नहीं? छाया में क्या होता है? परिवर्तन होता है, आगे बढ़ जाएगा छाया, या अगर सूर्य उग रहा है तो फिर पीछे हो जाएगा, 12 बजेगा तब, है कि नहीं? तो इस तरह से हो सकता है, लेकिन ये वाला काम आपको तुरंत करना है, इसके बाद में तुरंत। चलिए अब इतना करने के बाद एकदम मामला देखिए तुरंत सॉल्व हो गया। वो कैसे? यहां पर एक चीज आपको mathematics का कैलकुलेशन है, ध्यान रखना है कि अनुपात जो होगा, अनुपात किसका किसका, इस वृक्ष का ऊंचाई मतलब कि x डिवाइडेड बाय इस वृक्ष के द्वारा बनाई गई छाया, क्या चीज है? बीसी। बीसी का लंबाई कितना है? 30 फीट, यानी बट्टा में 30 बराबर हो जाएगा इस डंडा की लंबाई, इस खूंटा की लंबाई कितना है? 5 फीट, और इसका, इसके द्वारा छाया का जो लंबाई है उसको डिवाइड कर दें, कितना है? 6। बस ये वाला चीज आपको लाना है। ये वाला काम हम इसीलिए किए थे ताकि इस वृक्ष का ऊंचाई को लिखें और उसको डिवाइड करें किससे? छाया से। फिर इस डंडा का जो ऊंचाई है उसको लिखे ऊपर में, और इस डंडा के द्वारा बनाई गई जो छाया की लंबाई है उसको नीचे लिखे।
मतलब अनुपात जो है सेम रहेगा सेम टाइम पर, क्योंकि सूर्य एक ही जगह पर स्थिर है, है कि नहीं? स्थिर है मतलब छाया जो है एक ही टाइम पर हम कैलकुलेट किए हैं, तो जो अनुपात होगा वो बराबर होगा। अब इसको तुरंत आप कैलकुलेट कर सकते हैं। अब देखिए कैसे कैलकुलेट होगा, नीचे नीचे भी काट सकते हैं, छह कम छह, छह पचे तीस, तो एक्स बराबर में कितना आ गया, पांच पचे पच्चीस। तो x का जो भी मान आएगा किसमें आएगा, फीट में आएगा। फीट में क्यों आएगा, क्योंकि हम छाया का जो लंबाई लिए हैं या फिर खूंटा का लंबाई लिए हैं, सब फीट में लिए हैं, सब एक ही यूनिट में होना चाहिए। अगर आप मीटर में लेते हैं तो ये वाला भी चीज मीटर में होना चाहिए, ये वाला भी मीटर में, ये वाला भी मीटर में। अगर आप कड़ी में लेते हैं तो ये वाला भी कड़ी में होना चाहिए, ये वाला भी कड़ी में, ये वाला भी कड़ी में। क्लियर। और आपको ऐसा लेना है लंबाई वगैरह खूंटा का जो एकदम सिंपल हो, पांच फीट रहे, तीन फीट रहे, दो फीट रहे, दस फीट रहे, है कि नहीं, एकदम सिंपल वाला। क्योंकि भाई खूंटा हम किसी भी माप का ले सकते हैं, उसके द्वारा जो छाया बनेगा उसको फिर माप लेंगे। अगर दशमलव में भी आएगा दशमलव वाला लिखेंगे, सिंपल सी फंडा है। तो यहां पर x का मान अगर 25 फीट आया है, इसका मतलब ये हुआ कि इस पेड़ का जो ऊंचाई है वो कितना है, 25 फीट है, यानी कि x का मान 25 फीट है, इसका मतलब पेड़ का ऊंचाई 25 फीट आ गया। तो एकदम ये सिंपल सी तरीका था, ठीक है। अगर इस जगह पर बिल्डिंग रह-, रहता तो बिल्डिंग का भी ऊंचाई ज्ञात हो जाता। सूर्य है यहीं पर, सपोज कीजिए बिल्डिंग का छाया बनता तो जितना बिल्डिंग के आधार से उस छाया का distance है उसको माप लेते, और उसी समय किसी भी माप का एक डंडा हम लेते, किसी भी माप का मतलब पाँच छः फीट चार फीट मतलब कि एग्जैक्ट माप का लेते, उसको खड़ा करते, उसके द्वारा जो छाया बन रहा है उसको कैलकुलेट करते। तो जो बिल्डिंग का लंबाई था वो जो माने थे एक्स वाई जो भी उसको ऊपर लिखेंगे, बिल्डिंग के द्वारा बनाई गई छाया को नीचे लिखेंगे, फिर इस डंडा का ऊंचाई लिखेंगे, डंडा द्वारा बनाई गई फिर ये वाला चीज लिख देंगे, ठीक है, लंबाई। उसके बाद में कैलकुलेट करेंगे तो फिर आ जाएगा एक्स या वाई जो भी आप माने हैं उसका मान, वही क्या होगा, बिल्डिंग का ऊंचाई होगा। या फिर खंभा रहे, खूंटा रहे, उसका भी ऊंचाई आप ज्ञात कर सकते हैं। ये एकदम सिंपल सी प्रोसेस है, क्लियर, एकदम सिंपल सा है, कोई एकदम झंझट इसमें नहीं है, ठीक है। यहाँ पर कोई दिक्कत है, एकदम दिक्कत नहीं होना चाहिए। आप चाहें तो तीस को इधर जो डिवाइड में उधर गुना में ले जाइए, ठीक है, और फिर छह कम छह, छह पच्चीस तीस काटिए, कुल मिलाकर के पच्चीस फीट ही आएगा। क्लियर। चलिए अब मान के चलिए ये सूर्य यहाँ पर उगा हुआ था तो छाया के मदद से हम ऊंचाई ज्ञात कर लिए, लेकिन कभी-कभी ऐसा भी होता है कि बादल हो या फिर रात का समय हो, सूर्य ना हो, तब कैसे ज्ञात होगा, तब तो दिक्कत वाली बात है। तब वहां पर हम ट्रिगोने, ट्रिगोनोमेट्री का भी प्रयोग करके हम इस वृक्ष का ऊंचाई ज्ञात कर सकते हैं। वो कैसे, देखिए, चलिए इसको मिटा देते हैं, अगर नोट करना तो नोट कर लीजिए, क्लियर। चलिए इसको मिटा देते हैं। सपोज कीजिए कि अब क्या हो गया, अंधेरा हो गया। क्या हो गया, अंधेरा हो गया। अब अंधेरा हो गया या फिर बादल छाया हुआ है, सूर्य नहीं है, तो देखिए कैसे हम ज्ञात करेंगे। देखिए ये जमीन है, ये जमीन है, ठीक है। आपको करना क्या है, एक लेजर लाइट आपके पास होना चाहिए, लेजर लाइट या फिर टॉर्च होना चाहिए। अब आप कीजिए क्या कि लेजर लाइट या टॉर्च को ऐसे आप जमीन पर रखिए और इस प्रकार रखिए और उसको जलाइए, ठीक है। ये वाला जो यहाँ से जो किरण निकलेगी ये एकदम चोटी तक जाना चाहिए, यहाँ तक, इस पॉइंट तक आना चाहिए। अगर इस पॉइंट का नाम ए है तो इस पॉइंट तक आना चाहिए। और मान लेते हैं फिर इसका जो ऊंचाई है वो है एक्स, ठीक है। तो हम लेजर लाइट से क्या करेंगे, लेजर लाइट से हम यहाँ पर क्या करेंगे, किरण को इधर भेजेंगे। अब जैसे ही भेजेंगे तो यहाँ पर कुछ एंगल बनेगा ऐसे करके। अब वो एंगल 45 डिग्री का होना चाहिए। आपको लेजर लाइट के द्वारा जो किरण जा रही है पॉइंट ए पर मिलना चाहिए। अगर यहाँ पर 45 डिग्री का एंगल नहीं बन रहा है तो आपको आगे या पीछे जाना है, आगे या पीछे देखिए एडजस्ट करके कि कहाँ पर 45 डिग्री का कोण बनता है। आप कहेंगे कि 45 डिग्री का कोण कैसे बनाएंगे, हमारे पास कुछ औजार रहेगा तब तो। देखिए 45 डिग्री का कोण बनाना एकदम सिंपल सी बात है, कोई बड़ी चीज नहीं है। अब वो कैसे, आपके पास कोई ऐसा कोना वाला चीज होगा तो अगर जैसे कि कोई औजार रहता है जिसमें एकदम कॉर्नर रहता है, एकदम 90 डिग्री का बना हुआ रहता है, तो 90 डिग्री का है उसके बीचों बीच एकदम ले लीजिए, 45 डिग्री का हो गया, है कि नहीं। एकदम एग्जैक्टली यहाँ पर अगर आप तुरंत निकालना चाहेंगे तो नहीं आएगा, लेकिन अगर एग्जैक्टली निकालना चाहते हैं पूरा एकदम एक इंच का भी फर्क ना हो तो भी निकल सकता है, क्योंकि ट्रिगोनोमेट्री एकदम एग्जैक्ट चीज आपको देगा, है कि नहीं। लेकिन अगर आप अप्रोक्सीमेटली निकाल सकते हैं तो अनुमानतः जो है आपको 45 डिग्री में क्या करना है, उस लेजर लाइट को या फिर उस टॉर्च को एडजस्ट करना है। कई बार क्या होता है कि हम झुक के भी क्या करेंगे, 45 डिग्री के एंगल पर झुकेंगे और फिर आंख से देखेंगे और पीछे हटते जाएंगे जब तक वो पूरा चोटी ऊपर वाला है दिख ना जाए। ये भी तरीका होता है, लेकिन इसमें बहुत सारी त्रुटि हो जाती है, गलत कैलकुलेशन भी हो जाता है। लेकिन ये वाला चीज मैं आपको इसीलिए नहीं बता रहा हूँ, क्लियर। मैं आपको लेजर लाइट वाला बता रहा हूं ताकि आप समझ जाएं। क्या करना है, सपोज कीजिए कि हम इस पॉइंट पर आए, इस पॉइंट पर। अब यहां से लेजर लाइट को हम जैसे ही यहां पर भेजें तो ऐसे जाएगा, किरण जो है इस प्रकार जाएगा। तो यहां पर 45 डिग्री का एंगल हमको मिल गया। कितना डिग्री का, 45 डिग्री का। यहां देखिए अगर ऐसे रहता तो 90 डिग्री का होता, 45 डिग्री ये वाला 45 डिग्री 90 डिग्री हुआ, ठीक है। तो आपको ये चीज समझना है, ये 45 डिग्री का एंगल बन गया। अब क्या करना है, यहां पर अगर 45 डिग्री का एंगल बन गया है तो जो distance यहां से यहां तक होगा वही इस वृक्ष का ऊंचाई होगा। बस यही फंडा है। क्या बोले हम, अगर आप 45 डिग्री का एंगल बना दिए आप किसी भी तरह से दिमाग लगा करके, ठीक है, या फिर अगर आपके पास चांद हो तो चांद का भी प्रयोग कर सकते हैं, एकदम क्रीमी लेयर तक। बात समझ में आ रही है। चलिए, या फिर यहाँ पर दूसरा यंत्र का भी प्रयोग कर सकते हैं जो आपको कंफर्टेबल लगे, हम तो कर लेंगे, कोई बड़ी बात नहीं है। जो यहाँ पर कॉर्नर वाला रहता है 90 डिग्री वाला, उसी से मिल जाएगा, है कि नहीं, बहुत बड़ी चीज नहीं है। चलिए, अब यहाँ पर बन गया तो क्या करेंगे, यहाँ से जो भी लंबाई होगा वही इस वृक्ष का ऊंचाई है। मान के चलिए अगर इस वृक्ष का ऊंचाई अगर x माने हैं तो ये भी, ये वाला भी x ही आएगा। अब ये वाला x के जगह पर क्या है, 10 मीटर 5 मीटर, ये तो पता चल जाएगा। तो जो भी अगर मान के चलिए 10 मीटर है लंबा तो ऊंचाई भी क्या होगा, 10 मीटर ही रहेगा। लेकिन यहाँ पर एंगल ध्यान रखिएगा कि 45 डिग्री ही होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर देखिए ट्रिगोनोमेट्री का ही यहाँ पर यूज हुआ है, क्योंकि हम जानते हैं कि टेन 45 डिग्री का मान होता है कितना, 1 होता है, ठीक है। ये वाला चीज आपको याद रखना है, टेन 45 डिग्री का मान 1। हम लोग जानते हैं ये भी कि टेन थीटा बराबर होता है पी बाय बी, यानी कि परपेंडिकुलर डिवाइडेड बाय बेस। तो देखिए ये वाला क्या है, परपेंडिकुलर, अगर ये वाला एंगल है यहाँ पर 90 डिग्री का एंगल बन रहा है, सिंपल सी बात है कि नहीं। तो ये हो गया P यानी कि x, तो चलिए यहाँ पर tan theta is equal to P। अब P कितना है, यहाँ पर x माने हैं तो x आया डिवाइडेड बाय b, और b को जब भी मापे तो वो भी क्या आया, x आया। अब कटेगा ये x, ये x कट जाएगा, तो टेन थीटा का अगर मान 1 आ रहा है तो इसका मतलब टेन 45 डिग्री का मान है क्या चीज, 1। या फिर अगर इस तरह से आप नहीं कर रहे हैं तो आप जानते हैं कि टेन थीटा बराबर होता है पी बाय बी, तो टेन पैंतालीस डिग्री, टेन पैंतालीस डिग्री बराबर क्या हो गया, पी के जगह पर रखेंगे एक्स और डिवाइडेड बाय, अब x यहाँ पर ये वाला है और ये वाला मान जो है आप कुछ भी आप y वगैरह जो मानना है मान लीजिए। अगर ये वाला टेन पैंतालीस डिग्री का मान वन हो जाता है तो वन बराबर में क्या हो जाएगा, x divided by y, y इधर चला जाएगा तो y बराबर में क्या आएगा, x। अब y बराबर में x आया, इसका मतलब ये हुआ कि ये वाला लंबाई x और y, मतलब कि ये वाला जो हम माने थे अदर सो, ठीक है, दोनों बराबर है। तो कुल मिलाकर के ये वाला x और ये वाला x बोल सकते हैं, या फिर ये वाला y, ये वाला y बोल सकते हैं, बात बराबर मतलब बराबर हो गया, मतलब कि लंबाई एकदम बराबर ही है, ठीक है। तो ट्रिगोनोमेट्री का ही यूज हुआ है यहाँ पर, सिंपली कोई बड़ी चीज नहीं है। तो ये हुआ दूसरा तरीका, अगर बादल रहे या फिर रात रहे तब 45 डिग्री का एंगल लेकिन बनना बहुत ही जरूरी है, ठीक है। कोई दिक्कत या फिर कोई भी चीज़ हो उसका ऊंचाई ज्ञात करना हो, खंभा रहे चाहे फिर बिल्डिंग रहे, उससे भी आप ये मामला सॉल्व कर सकते हैं। चलिए, तो मुझे उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे, इस वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं खींचेंगे। तो आज के लिए इतना ही, हम मिलेंगे अगला वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।